हलो सलाम नमस्ते दर्शको सलमान खान के शो बिग बॉस OTT2 को शुरू हुए बस कुछी दिन हुए है और हर तरफ कंटेस्टेंस की चर्चा ही चर्चा हो रही है और जो सबसे ज्यादा लाइम लाइट बटो रही है वो हैं जिने 24 घंटे के अंदर ही बाहर का रास्ता दिखा दिया गया पुनीत सुपरस्टार पुनीत को एवेक करने का सबसे बड़ा कारण उनका सभी घरवालों को इरिटेट करना था कभी वो अपने सिर पर हैंड वॉच डाल रहे थे तो कभी मूप पर टूट पेस लगा रहे थे बार बार बिग बॉस के समझाने के बावजूद भी पुनीत नहीं माने और अपनी मन मानी की सो बस बिग बॉस के घर के नियम उलंगन का नतीजा पुनीत हुए घर से आउट हाला कि सुपरस्टार के फैंस उन्हें लगातार शो में वापिस लाने की मांग कर रहे हैं अब मुद्दे पर आते हैं पुनीत सल्मान खान और बिग बॉस को लेकर स्टेटमिंट्स देने से बाज नहीं आ रहे हैं कभी इंस्टेग्राम पर लाइव के थू दे रही हैं तो कभी रील्स के थू मतलब मौहल बनाए हुए हैं इंट्री से पहले सुपरस्टार ने कहा था कि सभी कंटेस्टेंस के सिर में दर्द करने वाले हैं खासकर सल्मान खान को इरिटेट करेंगे जब भी सल्मान उन्हें सुनेंगे आक्टर को डिस्प्रिन की जरूरत पड़ेगी उनके डायलोग से सलमान को जरूर चिड़ होगी और पुनीत को ये यकीन है कि सलमान सवाल जरूर करेंगे कि मेकर्स पुनीत को कहां से उठा लाए और अब एविक्शन के बाद पुनीत ने सलमान को लेकर फिर कुछ कहा मतलब जी एक होता है ना पैर पर कुलहाडी मारना यहां तो पुनीत कुलहाडी पर ही जा बैठे सलमान खान की लव लाइफ पर कॉमेंट करते हुए पुनीत ने कहा कि अक्टर पुनीत से उनकी गर्फरेंड के बारे में पूछ रहे थे कि क्यों नहीं है अब वो सलमान से पूछना चाहते हैं कि उनके पास कौन सी गर्फरेंड है एक आती है और दूसरी जाती है इस वक्त भाईजान के फैंस का तो मतलब क्या कहूं पारा चड़ा हुआ है पिच्चर अभी बाकी है दोस्तों पुनीत सुपरस्टार का एक विडियो हाइलाइट पर है जिसमें पुनीत बिग बॉस OTT2 में अपनी वाइल कार्ट इंट्री को लेकर बात कर रहे हैं कि बेटा 50 लाग का इंतिजाम कर लेना पुनीत सुपरस्टार को वाइल कार्ट आपसी होगी या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा या यूं कहूं वीकेंड पर सल्मान जी बताएंगे अभी के लिए इतना ही मैं चली फिर मिलूंगी नेक्स वीडियो में तब तक डू वाटेवर यू वांट तो बट्टों ट्राबल अस सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर यूलिबस